Hello everyone, welcome back to the new video. आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्यों ये वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है ये सोच रहे हो ना? तो दोस्तों बस 3 रीजंस है। पॉइंट नंबर 1, मैं इंटरेस्टिंग बंदा हूँ इसलिए वीडियो इंटरेस्टिंग होगा। एंड पॉइंट नंबर 2, मेरे सब्सक्राइबर भी बहुत इंटरेस्टिंग है इसलिए वीडियो इंटरेस्टिंग होगा। एंड लास्ट थर्ड पॉइंट है, आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस टॉपिक का नाम है सेटिंग। गाइस गलती से भी वो वाला सेटिंग मत समझना।
ठीक है।
दोस्तों मैं mobile setting का बात कर रहा हूं और खास करके ये वीडियो एक फुल टाइम GAMER के लिए है। एक GAMER को कौन सा सेटिंग यूज करना चाहिए और कौन सा सेटिंग को अवॉइड करना चाहिए, बिल्कुल भी यूज नहीं करना चाहिए, वो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। ओके, और आप फिर भी वो सेटिंग को अगर यूज करते हो then आपका मोबाइल बहुत ही जल्द RIP rest in peace हो जाएगा। फिर बाद में मत बोलना कि मैं बताया नहीं था। वीडियो को फुल देखो, सब कुछ डिटेल्स में बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी से, मुझे अच्छा लगेगा और इस टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूंगा गाइस। ओके, सो चलते हैं। नंबर 1 सेटिंग है गेम बूस्टर और गेम टर्बो। अब ये गलती कभी भी मत करना, प्ले स्टोर जाके कोई भी गेम बूस्टर एप्लीकेशन को डाउनलोड मत करना। अगर आपका मोबाइल में इनबिल्ट गेम टर्बो का ऑप्शन दिया है then ठीक है, और नहीं दिया है then कोई बात नहीं, कोई अदर एप्लीकेशन को डाउनलोड मत करना। ओके, और आजकल का जितना भी डिवाइस में गेम बूस्टर सेटिंग देखने को मिलेगा, सिंपली आप जो भी गेम खेलते हो, Free Fire, BGMI, Call of Duty, वो सभी गेम को उसी गेम टर्बो के अंदर रख सकते हो। आपके दिमाग में एक सवाल होगा, गेम टर्बो को यूज करने से क्या फायदा मिलेगा? गेम टर्बो को यूज करने से जो गेम का परफॉर्मेंस है वो बेटर से बेस्ट हो जाएगा। एक और बात है, जो इनबिल्ट गेम बूस्टर है वो सभी डिवाइस में अलग अलग होता है। जैसे कि लो रेंज डिवाइस में आपको ज़्यादा ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा एंड हाई रेंज डिवाइस में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन देखने को मिलेगा। और जैसे कि मैं आपको पहले भी बोला था, गेम बूस्टर का कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड मत करना प्ले स्टोर से, उसमें आपको 0% Gaming Performance देखने को मिलेगा और लैग इशू भी होगा। अगर आपका फोन में इनबिल्ट गेम बूस्टर नहीं है then आपको कोई भी अदर एप्लीकेशन का जरूरत भी नहीं है, जैसा है ठीक है guys. Okay, then second setting है अनइंस्टॉल यूजलेस एप्लीकेशन। एक्चुअली क्या होता है, एप्लीकेशन के वजह से रैम फुल हो जाता है, जिसके वजह से गेम खेलने के वक्त गेम बहुत ज्यादा लैग होता है। तो अगर आपको लैग इशू प्रॉब्लम को रफा दफा करना है then आपको मोबाइल में जितना भी यूजलेस ऐप है उन सब को अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। और जो एप्लीकेशन परमानेंट मोबाइल में दिया है अनइंस्टॉल नहीं हो रहा है उसको आप डिसेबल कर सकते हो, जिससे मोबाइल का रैम खाली हो जाएगा और गेम में ज़्यादा लैग इशू देखने को नहीं मिलेगा। I know आप सभी को पता होगा ऐप को कैसे अनइंस्टॉल किया जाता है। ऐप के ऊपर क्लिक करो, then ऊपर में अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, वहां पर जाके गाइस ड्रैग करके ले जाओ, वहां पर गाइस अनइंस्टॉल कर सकते हो। ओके, और अगर आपका MI का फोन है then आपको सेटिंग में जाना है, then about phone में जाना है एंड स्टोरेज में then जाना है। आपको स्टोरेज में जाने के बाद आपको ऐप्स एंड डाटा का ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। Then आपको नीचे ड्रैग करना है, जो भी एप्लीकेशन को आपको अगर अनइंस्टॉल करना है आप उसको ईजिली अनइंस्टॉल कर सकते हो गाइस। ओके, अगर फिर भी थोड़ा लैग हो रहा है आपका डिवाइस गेम खेलने के टाइम then number 3 setting को फॉलो करो और आपका लैग इशू पूरा सॉल्व हो जाएगा। इस सेटिंग में आपको सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन ऑन करना पड़ेगा। तो डेवलपर ऑप्शन कैसे ऑन करते हैं, तो सबसे पहले अबाउट फोन में जाना है, then build number के ऊपर टैप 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 करना है 7 टाइम्स। Then नीचे लिखेगा you are now in developer mode. Then आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। Then अभी आपको करना क्या है, सेटिंग में जाना है, सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन, या फिर आपको एडिशनल सेटिंग में डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। Then developer option में जाना है, then खोजना है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट में क्लिक करके एट मोस्ट 2 प्रोसेस, 3 प्रोसेस या फिर 4 प्रोसेस और नो बैकग्राउंड प्रोसेस में से कोई भी एक को सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा ये तो सुन लो। बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट का मतलब है बैकग्राउंड में जो भी ऐप चल रहा है उसके ऊपर एक लिमिट सेट कर सकते हो। बहुत बार क्या होता है, आप एप्लीकेशन ओपन करते हो एंड मिनिमाइज कर देते हो, तो जो एप्लीकेशन है वो बैकग्राउंड में चलता रहता है। तो वैसे ही अगर आप 4 एप्लीकेशन एक साथ चलाओगे तो ऑटोमेटिक आपका डिवाइस लैग करेगा। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है ये सेटिंग। अगर आप नो बैकग्राउंड प्रोसेस सिलेक्ट करते हो then आपका जो बैकग्राउंड में जो ऐप चल रहा है वो टोटली स्टॉप हो जाएगा और आपका सीपीयू में ज्यादा प्रेशर नहीं गिरेगा, जिसके वजह से आप आराम से गेम खेल सकते हो और गेम खेलने के वक्त आपका गेम ज्यादा लैग भी नहीं होगा। Then बढ़ते हैं आगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस, इसको अच्छे से सुनो। Do not use DPI। बहुत सारे बंदे को मैं देखा हूँ DPI use करते हैं। DPI use करने से आपको 1% का भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। क्यों? अभी मैं आपको नॉर्मली बताता हूँ, एक DPI के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा बहुत जल्दी। ओके, तो DPI जो यूज़ करते हैं उनका डिवाइस का लाइफ कम हो जाता है और अगर आप DPI use करके गेम खेल रहे हो then mobile का जो डिस्प्ले है वो बहुत जल्दी हीट होता है और बैटरी भी बहुत फास्ट खत्म होगा, बैटरी के ऊपर भी थोड़ा सा इफेक्ट गिरेगा। अगर आप अपना मम्मी के मोबाइल में गेम खेल रहे हो then गलती से भी DPI use मत करना, वरना मार खाने के लिए रेडी रहना, क्योंकि 70% गेमर का फोन खराब होता है DPI के वजह से। जितना ज्यादा DPI use करोगे उतना जल्दी मोबाइल खराब होगा। तो आज से DPI use करना बंद करो, डिफॉल्ट DPI में खेलो और मजा लो। एक गेम की वजह से 20,000 50,000 वाला मोबाइल को बर्बाद मत करो, ये मेरा एडवाइस था। आपको मानना है तो मानो और ना मानना है तो आपकी मर्जी। सो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना गाइस। आज के लिए इतना ही, see you in the next video.